हलो मेरा नाम डॉक्टर दीपक केड़ेगर है मैं मनोविकार सेख्ष्रोग सम्मों दधा वेसंद मुक्ति तग्य हूं महाराष्ट में अकोला में प्रैक्टिस करता हूं आपका फिर्दे स्वागत है वायगरा के बारे में आपको भी बताने वाला हूं काफी सारे लोग करोडों लोग आज एक बिमारी से ग्रस्त है और वो बिमारी है कि शिस्ना का कड़क नहीं होना कठोर नहीं होना या उसको बोलते इरेक्टाइल डिसफंक्शन शिस्ना में टेंशन नहीं आना और उसे सेक् पाना लोग बजयर में जाते हैं इसके पास में जाके परबारे वो दवाई खरीदते यह उसमें फाइदा होता नहीं वाइगरा क्या चीज उसके बारे में आपको बताऊंगा और बाद में आपको पाऊंगा कि नपून सकत्व जो आता है जिसमें कठोरता नहीं आती शिस्न में उसके लिए क्या हिलाज है कि 1998 में 1998 फाइजर कंपणी ने यह दवाई का खोच किया एक्चुली यह दवाई फाइजर कंपणी पल्मोनरी हाइपर टेंशन नाम के बीमारी के लिए एक दवाई का खोच कर रहे थी उसमें रिसर्च चालू था और यह सिल्डाना फिल है उसमें एक केमिकल कंटेंट सिल्डाना फिल तो वो पल्मोनरी हाइपर टेंशन के लिए हो जाएगा और उनको उसमें सफलता भी मिली अगर उनको यह मालूम पड़ा उसके साथ-साथ कि यह जब दवाई हम पल्मोनरी हाइपर टेंशन के लिए दे रहे है तो उसके साथ-साथ ही यह लोगों को इरेक्टेल डिस्फंक्शन का प्राब्लेम जो भी स्वाल हो रहा है मतलब शिस्ने में कठ्छोरता भी आ रहे जैसे हैं उनको यह मालूम हुआ कि भी नहीं है इरेक्शन हो रहा है और जिनको न Old iidya हो जिसमें जो लोगों को शिस्ने में कठ्छोरता नहीं आ रहती इरेक्शन नहीं हो रहता उनको इरेक्शन आना चलो दवाई से तो उनको हाथ में तो एक बड़ा खजाना लग गया company को उन्होंने अरबो रुपा कमाएं क्योंकि यह दवाई वायगरा के नाम से फेमोस होगी दुनिया वर में और company ने बहुत धुम कर दिया पूरे दुनिया में फिर काफी सारे company बाद में दवाई यह बनाई और अभी वायगरा के मतलब फाइजर ने बनाई मगर आभी काफी नाम से यह दवाई बजार में उपलब्द है ख़ोता कि यहा है कि जो सिल्दनाफिल दवाई है वो सिल्दनाफिल जब हम लेते है तब शिसन की जो 9 नाडियां खून की नाडियां वो फैल जाती है और नाडिया फैलने से क्या होता है कि शिस्न में खून का बहना बहुत ज्यादा हो जाता है मतलब जो नॉर्मली खून बहता है उससे दस गुना ज्यादा शिस्न में खून जाता है करिख पर दोसो से धाई सौ मिलिलिटर खुन मतलब आदा पाउ से एक पाउ तक खुन अंदर शिविस्दे में जाता है प्रवेश कर लेता है और उसे शिसदने में कठोरता आती है और उससे फिर सेक्स करना संबह होता है तो लोग दवाई लेते हैं और दवाई लेने के बाद में भी कभी-कभी लोगों को कट्रोटा नहीं आती है नपून सकत्व वैसे रहता है फिर हमारे पास में आते कि दवाई तो लिया फाइदा नहीं हुआ क्योंकि यह दवाई लेने से सिर्फ होता नहीं है फोर पले होना जरूरी है मतलब दिमाग के उपर यहיתं टेंशन है नमबर एक बहुत ज्यादा टेंशन है तो दवाई आप कितने भी-काओ कुछ नहीं होगा और दूसरा टेंशन नहीं है मगर फोर पले नहीं किया मतलब sex करने के पहले खेल नहीं किया पांच-दस मिनिट 15 मिनिट एथी four play जिसको पॉलते काम कृड़ा वह काम कृड़ार यह नहीं किया four play नहीं किया तो फिर दवाई लेने त्री के काम के मतलब महिलाओं के काम के लिए आती कि ने उसके बारे में मालूम नहीं अभी आज मगर पुरुष लोगों को तो डेफिनेटली काम में आती है अब कुछ लोगों को इससे भी फायदा होता ने तो क्या करे तो एक इंजेक्शन आता है जिसको बलते है पैपेवर जाता है जिसमें वो इंजेक्शन देने के बाद में लिए कठ्षणा आती है और वक्ती सेक्स कर सकता है तो बीसें इंजेक्शन का इस्तेमाल कर सकते हैं कि दूसरा जो है और एक वह पिनाइल इंप्लांट वो तह अभी मेरे 35 साल के प्रैक्टिस में मुझे कभी पिनाइल की जरोध में पड़ी और Pnil Implant देने का काम न convert matal पेनिस में मतलब शिर स्नमें डाले जाते है और भी सबकर ना है तो उसका बटन जो बटन दमाने के बाद मैं उसमें कठ्षक करने के बाद में फिर से वह उसको उसको मुड़ मुड़ के पार्टनर जो है आपकी वह इंट्रेस्टेड है और इंट्रेस्टिंग है सबसे बड़ा बेस्ट और तो वह है दवाई कितने भी खाओ दिमाग शांत नहीं रहा दिमाग के उपर बहुत लोड है तो आपको कठोरता नहीं आएंगी सेक्स होंगा नहीं यह दवाई यह जिसलिंग करना कांसिलिंग करना अपने दोनों को समझके लिए न दोनों ने अच्छे रिष्ठे बनाना जो वर हंनों एंश्वास है कि लोग हमारे पास में आते नहीं उटी वीडियो मिल गया ना को बहुत फायदा होगा क्योंकि लोग आते नहीं और एसा बोलती ने उनको शरम आती है कि डॉक्टर के पास में कैसे जाना तो यह लोगों को जरूर शेर करो आपको अच्छा लगात आप सब्सक् पास्तिय और वेसन मुक्त भारत उसमें भी आपका हाथ लग जाएंगा थैंक यू भेरी मच्छ